हेलो स्टूडेंट, आज जेईई मेन का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो वेक्टर चैप्टर का है। आप क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन दिया हुआ है if a equal to i plus two j plus k, b equal to three under bracket i minus j plus k and a dot c equal to three, further a cross c equal to b दिया हुआ है। कैलकुलेट करना है a dot under bracket c cross b minus b minus c is equal to what. तो आइए शुरू करते हैं। इसमें हम लोग को जो पूछा गया है उसको एक्सपैंड करते हैं। तो A dot C cross B ये दिया हुआ है, माइनस बी माइनस सी, इसी को, इसी का वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करना है। इसको आगे बढ़ेंगे, इसको एक्सपेंड करते हैं डॉट के क्रॉस, तो A dot C cross B ऐसे लिखा जाएगा, माइनस ए डॉट बी इस तरह से माइनस ए डॉट सी। अब यहाँ पर ए डॉट बी हम सीधे सीधे कैलकुलेट कर सकते हैं और <clears throat> ए डॉट सी ये दिया हुआ है। असली प्रॉब्लम हमारा है A dot C cross B का वैल्यू कैलकुलेट करना, ठीक है, जिसमें सी हमें पता भी नहीं है, जो कि अगर पता होता तो सी क्रॉस बी निकाल सकते थे। लेकिन ए डॉट सी में एक रिलेशन दिया हुआ है कि A cross C equal to B दिया हुआ है, है ना। तो अगर हम ट्रिपल वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट की बात करें तो वहाँ पर एक प्रॉपर्टी आती है बेटा, जिसमें ये बताया गया है कि A dot B cross C इस तरह से वेक्टर लिखा गया है। तो हम डॉट को क्रॉस से और क्रॉस को डॉट से इंटरचेंज कर सकते हैं। मीन्स ए डॉट बी है तो लिखेंगे A cross B bracket close dot C, इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का कह सकते हैं कि की फैक्टर है, यही प्रॉपर्टी से इस क्वेश्चन को थोड़ा आसानी से और इजीली बनाया जा सकता है, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे, यहाँ लिखेंगे ए क्रॉस सी dot B minus A dot B, A dot B minus A dot C. अब ए क्रॉस सी का वैल्यू जो दिया हुआ है बी दिया हुआ है, तो we can write B dot B minus A dot B minus A dot C. अब सारे वैल्यूज को हम कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। पहले निकालेंगे बी डॉट बी, तो बी डॉट बी जो हो जाएगा सीधा सीधी हमारा हो जाएगा three square plus minus three का whole square plus three square, this is equal to twenty seven. अगर ए डॉट बी निकालने की बात करें तो ए डॉट बी जो है वो हो जाएगा थ्री क्रॉस वन, उसके बाद प्लस में two cross minus two into three plus यहाँ पर one into one, sorry three three into one, three into one, तो ये हो जाएगा three minus six plus three that is equal to zero. सारे वैल्यूज हमें पता चल गए हैं, पुट करेंगे twenty seven minus A dot B zero आ रहा है, ए डॉट सी जो है वो थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री दिया हुआ है देखिए, तो फाइनली इसका जो आंसर आ जाएगा वो ट्वेंटी फोर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। Thank you.